क्योंकि कभी कभी भगवान को भी भगतों से काम पड़े जाना था गंगा पार प्रभू के वट की नाव चड़े कभी कभी भगवान को भी कभी कभी भगतों से काम पड़े जाना था गंगा पार पार क्योंकि कभी कभी काम पार प्रभू काम पार प्रभू के वट की नाव चड़े क्या है क्या रख गवान को भी कभी के वाट की नाव चड़े आज कथा अंतिम तक पहुचा देनी है, इसलिए जादा नहीं, दो मेरे मिया, बस यही बात है, लक्षमन जी ने कहा, ठाकूर जी ने कहा कि केवट मुझे पकड़ लो, बुले प्रभू, हम कितनी बार आपको पकड़ लिये हैं, और हम कितनी बार छूट चुके हैं, इसलिए ठाकूर, मैं चाहता हूँ कि इस बार तुम मुझे पकड़ लो, जब बात समझ में नहीं से, जानकी मईया ने कहा, कि प्रभू क्या बात है, फिर अंतिमें प्रभू को पकड़ना पड़ा, प्रभू ने केवट को पकड़ कि केवट का सहारा लिया, फिर जानकी मईया से रा चंदर जी ने कहा, किसी तय तुम नहीं जानते हो, यह हमारा भक्त है और बुद्धिमान भक्त है, जानते हो यह क्यों ऐसा कह रहा था, क्योंकि बच्चा, तुम बच्चे को मेला में लेकर के जाते हो, बच्चे को अपनी उली पकड़वा दो, फिर क्या होगा थोड़ी द केवटने भी यही कहा, प्रभू, अगर हम पकड़ेंगे, तो जब हमारी मर्जी होगी, हम छोड़ के भाग जाएंगे, और अगर तुम ने पकड़ लिया, तो जब तक तुम नहीं चाड़ा होगे, तब तक हमको नहीं छोड़ोगे, और ठाकुर मेरे, मैं भी ही तो चाहता कि एक बार तुम मुझे पकड़ लो, ताकि मैं जीव जगत के बंधन से मुक्त हो जाओं, तो राधे राधे बोलना पड़ेगा, जोर से बोलना पड़ेगा, राधे राधे, जैजै स्री राधे, जैजै स्री राधे, जैजै स्री राधे, जैजै स्री राधे, तो मेरे प्य लोग था सत्राजित ओ गया वगवान के पास में भगवान को दिखाया कि प्रभू यह श्यमंतक मनी है भगवान सुर्ज ने मुझे प्रदान किया है थाकुर्जी ने कहा बहुत सुंदर है लेकिन यह तो तुम्हारे पास अच्छा नहीं लगता है यह हमारे राज कोस में जम चाते हो नहीं यह मैं किसी को नहीं दूंगा सत्राजित ओ श्यमंतक मनी को रखता और उसकी रोज फूजा करता एक दिन की बात है उसका भाई था प्रसेन जीत प्रसेन जितने श्यमंतक मनी ली और ले करके घोड़े पर चढ़कर के सिकार खेलने चला गया वह आप बोलो भाईया आप लोगों से निवेदन है कि जो भी आएं तो कैमरे को टच ना करें चुकि जब कैमरा टच करते हो नहीं आपो तो हम बिना नाचे नाचने लगते हैं इसलिए उधर से निकल करके आओ तो बच करके आना आप खुरसी लगा के बैट जाओ वहीं हो किसे उधर जाने मत तो मेरे प्यारे के प्रसेंच जित गया लेकिन प्रसेंच जीत रात्री हो गई वापस नहीं लोटा जब वापस नहीं लोटा तो सत्रा जित को चाहता होने लगी एक दिन गुजर गए नहीं लोटा, दो दिन गुजर गए नहीं लोटा, सत्रा जित को चिंता हो रही है, लेकिन देखो यहाँ पे महराज प्रिक्षित का रहे हैं, कि सत्रा जित को सुगदेव जी का रहे हैं, कि सत्रा जित को उसका समंतक भाई लोट के नहीं आती, इसकी चि गया है, मेरे प्यारे यही चिंता है, हम सब की भी यही चिंता है, हम अपने भाई की चिंता नहीं करते, हम अपनों की चिंता नहीं करते, हम धन की चिंता करते हैं, होता है ना, भूके प्यासे रहा रहे हैं, और कमाए जा रहे हैं, अरे मेरे प्यारे कमा, तो खाने के लिए ही रहे हो ना, लेकिन, तो खमाओ, ये को कहावत भी है न, बिहार में तो खूप तक दिया है, कि खापी के बचे सो धन, और मरजी के बचे सो जन, तो खाओ, जम के खाओ, इतना खाओ, कि फूरे आरा का सारा धन खाजाओ, चावल खा क्योंकि तुम्हाने के लिए यह एक आद्सिए किसने किसने किए है और बस बाकि तो खाने में लगें खाए जाओ खाए जाओ फ्रकॉण थुम्हाने फिर्च लेकिन अरगशा दो पहरी वात नहीं है लेकिन भगवान का गुन अई देखो एक आदिसी के दिन तुम चाबल मत खाओ और एक आदसी का फल भी तुम को प्राप्त हो जायेगा लेकिन कैसे अगर एक आदसी के दिन तुमने एक बार रोटी खाई एक बार भोजन किया और वो रोटी और वी सुद्ध साकाहरी ठाकुर जी को भोग लगा करके अगर तुमने एक बार भोजन किया 24 गंटे में तो तुमको एक आदसी का फल प्राप्त हो जाएगा इसलिए खाप पी करके भी एक आदसी कैसी करी जाती है वो मैंने तुझको बता दिया चावल नहीं खाने का है रोटी खाओ एक बार खाओ एक आदसी का हम फला हार करके एक आदसी कर रहे हैं तुमको अना हार करके भी एक आदसी करोगे फल दोनों को बराबर मिलेगा एक आदसी का मतलब क्या है मैया पांच करमेंद्रियां और प्याच ग्यानेंद्रियां और एक मन इन पांचों को एकत्रत करलो एक जगा ठाकूर में लगा दो यही एक आदसी है अच्छे एक बात और भी है एक आदसी तो हम सब करते भी है लेकिन मैया तुमके एक आदसी का फल मिलता है क्या एक आदसी का फल मिलता है नहीं मिलता है क्योंकि एक आदसी का फल तो जिसको मिलता है वो पारण धंग से कर ले ठीक है पारण ही एक आदसी के फल को प्राप्रदान करवाता है और पारन मतलब दूसरे दिन जो हम लोग करते हैं भोजन दूसरे दिन जो भगवान का जब एकादसी समाप्त होती है न द्वादसी को तो द्वादसी को जब आप पारन करते हो न तो वो अगर ढंग से आपने कर लिया तो आपको एकादसी का फल प्राप्त हो जाता है और अगर उसमें कुछ कमी रह गई तो आपको एकादसी का फल प्राप्त हो जाता है। अग्वान के ठापट अप्राप्त हाकोर जी के चरण को दोबो उसमें तुलत टालो करके सबसे पहले तुलतर का पान करो तब कुछ अनागर न कर तो इससे तुमको एकी ऐासी का फल प्राप्त हो जाता हीगा कि हमारा भाई क्यों नहीं आया उसको अपने मनी की जिनता थी लेकिन उसका भाई नहीं आया तब सत्राज इतने कहा अपने नगर में घूम घूम करके या सोर मचवा दिया डंका पिटवा दिया सब को कहने लगा जो भी उसको मिले ना सबसे यही कहे